तर क्या कहना चाहेंगे एक फिल्म जो है रिलीस होने वाली और एक जो है उसकी तैयारिया चल दिया महुरत हो चुका है क्या कहना चाहेंगे जिर थोड़ा सा फिल्म के बारे में बते ही और क्या कुछ कहना चाहेंगे बेसिकली मेरा जो हूंटाउन ए लखनो है लखनों को हम से बैतर कोई नहीं जान सकते हैं लखनों के तैजीर लखनों का एक कल्चर बहुत खुबसूरत है लोग जाते हैं शूट करके आते हैं कल्चर को नहीं लाते हैं लखनों को यूज कर रहे हैं लखनों को कोई कुछ नहीं दे रहा हैं लखनों से लोग ले रहे हैं वहां के लोग चिफकेंगे, लोग काम मांगेंगे, लोग यह करेंगे, वो करेंगे। जिस मिट्टी के आप बने हो, उस मिट्टी को भूल गए तो फिर बेकार है आपका जीना। पहली फिल्म हमने और हमारे प्रड़क्शन ने और दो लोगों ने मिलके बनाई है, इंशनला वो तो बहुत अच्छी जाएगी। हमने जो वहां पर कल्चर जीया है वो अपने पन से बहुत प्रेदित है, बहुत ज़ग है। तो हमको लगा के हम इधर उधर ना करके हम उस लाइफ को परदे पर डालते हैं जो वहां पर हम लोग जी करके आएं। लकी अली खार्मी वहीं के हैं तो मैं चाहांगा कि इस फिलिम से लोगों को एक चीश को इस तो करो रभादे नोगा आपनी मिट्टी से जड़ो अपने कलश्चर को जो जहां का है वहां के लिए कुछ ने कुछ करना चाहिए बुझे ऐसा लगता है और यह इस्टोरी में और यासमीन जी लिख नहीं है इस इस्टोरी में वह चीज दिखाने के अम लोग ने कोशिश किया जो लोग 19-20 सताबदी में जीते थे अपने पन से कल्चर से कोई तरह का कि वनलब इस तरह से लोग जीते थे कि लोगों को लगता था कि हम सिर्फ इंसान है और कुछ नहीं है तो वहीं हमने कोशिश करेंगे और उसी में कॉमेडी है जो कंटीनी चल रही है नवाब साप और बनारस से आई हुए एक लड़के के ब कि मसे है वो फिल्म में ही आपको पता लगेगा क्या है बस उसी से बचने बचाने के लिए पूरी फिल्म में एक्टर और नवाब साथ बारे बारे घूंते हैं तो ही पिक्चर पूरी कॉमेडी बनती है